किसी भी फसल की तैयारी होने के बाद जब वो बाज़ार में जाता है और उस टाइम पर उसको अगर रेट कम मिल रहे हों तो उस फसल को अगर store किया जा सके तो उस फसल को store करना चाहिए। जैसे कि मैं आप लोगों को बात बताऊं, प्याज है, लहसुन है, आलू है, अदरक है, इस तरह की बहुत सी फसलें जिनको store करके और बाद में बढ़िया रेट लिए जा सकते हैं। दोस्तों, अगस्त महीने में लगाई जाने वाली बरसाती सीजन की प्याज, जिसे खरीफ सीजन की प्याज भी कहा जाता है, बरसात की सीजन की प्याज भी कहा जाता है, बहुत सी जगह पर इसको नासिक प्याज भी कहा जाता है। तो उस प्याज को लगाने के लिए हमने अपने खेतों के अंदर 5 फरवरी को नर्सरी डाली थी। वो 5 फरवरी को नर्सरी डालने के बाद लगभग 90 दिन के बाद 5 मई को हमने वो नर्सरी अपने खेतों से उखाड़ ली थी, जब उनकी जो गंठियां हैं, उनकी जो नीचे कांदियां वो छोटी छोटी बन चुकी थी। जब हमने वो नर्सरी अपने खेतों से उखाड़ी थी, उखाड़ने के बाद दोस्तों अपन ने क्या कुछ किया था, अभी चूंकि हम उस नर्सरी को store करने जा रहे हैं, उसका भंडारण करने जा रहे हैं, क्योंकि अभी मई का महीना चल रहा है, तो मई के बाद लगभग जून, जुलाई और अगस्त, लगभग 3 महीने हमारे पास बाकी है। तो इन 3 महीनों में हमें तेज गर्मी से उन गंठियों को बचाना है, हमें आगे जब बरसात का दौर चालू होगा तो बरसात से अपनी इन गंठियों को बचाना है। आज का जो वीडियो होगा दोस्तों, वो इन कांदियों को हम किस तरह से store करते हैं, और विशेष खूबी इस वीडियो की ये है दोस्तों, हमारे पास एक टेक्निक है जो हम खुले आसमान में इन कांदियों को store करते हैं। चाहे आपके पास कितना ही माल हो, चाहे आपके पास ये कांदियाँ 1000 क्विंटल हो, चाहे 1 लाख क्विंटल हो, आप इनको खुले आसमान में बड़ी आसानी से store कर सकते हो, जो हम पिछले काफ़ी वर्षों से करते आ रहे हैं। और पूरा जो 3 महीना होगा, जो जब तक अपन दूसरे खेतों में इनको ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे, तब तक ये हमारी टोटली जितनी भी कांदियाँ ना वो एकदम सेफ होंगी। जिस तरह से आज हम इनको लगा रहे हैं वैसे ही इनको निकाल कर दूसरे खेतों में लगाएंगे। तो दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि हम करते क्या हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूं दोस्तों, जब हमने अपने खेतों से उन कांदियों को उखाड़ कर अच्छे से जुट्टी बना के सूतले से बांध के और फिर उसको सूखे खेत के अंदर लगाया था, तो वो आप देख सकते हो ये तिरपाल के नीचे जो रखी हुई है ये वही कांदियाँ हैं। उस टाइम पर ये गीली थी, आज ये सूख चुकी है। आप देख सकते हो बिल्कुल एकदम इनसे आवाज़ आ रही है एकदम छन छन। साथ ही इनको बरसात से बचाने के लिए आप तिरपाल की व्यवस्था भी करके रखो। हमने इसके जो स्ट्रक्चर थे, हमारे पास जो तिरपाल का साइज था वो 15 बाई 50 के लगभग 8 हमने स्ट्रक्चर बनाए थे नीचे ज़मीन में। 50 बाई 15 के 8 स्ट्रक्चर थे और तिरपाल को एक साइड में हमने दबा रखा था। अगर मौसम ख़राब हो या किसी टाइम पे कोई भी प्रॉब्लम आ जाए, बारिश वगैरह आ जाए, आंधी आ जाए, तो इनको ढक दिया जाए। अगर इनको ढकेंगे नहीं और सीधी बारिश आ गई तो भीग सकते हैं, और भीगने के बाद आप लोगों को पता है इनकी एक तो क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। साथ ही पिछले साल जो जलेबी रोग की समस्या आई थी वो इसी कारण से आई थी, जिन किसानों के बीज भीग गए थे ना बारिश में, उनके अंदर 100% जलेबी रोग आया था। और जो बाहर से बीज लेके आए थे, जैसे कि गुजरात से जो बीज आया था, वो जो ताउत तूफान आया था उस टाइम पर अधिकतर बीज थे वो भीग चुके थे, और भीगने के बाद वो बीज है उनके अंदर जो वायरस था वो पनप चुका था। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आपको बढ़िया उत्पादन लेना है तो अपनी इन कांदियों को सुखा के रखिए, बढ़िया रखिए इनको, एक तो धूप से बचाइए और साथ ही इसको बारिश से बचाइए। अगर बढ़िया क्वालिटी की कांदियाँ आपकी दूसरे खेतों में जब ये ट्रांसप्लांट होंगी तो इनसे जो निकलने वाला पौधा है वो भी एकदम स्वस्थ होगा और बीमारियों से बचा रहेगा। अब करते हैं बात दोस्तों, इसको किस तरह से हम लगा रहे हैं। जब इनको आप स्टोर करने जा रहे हो तो आप सुबह का टाइम चूज कीजिए, क्योंकि सुबह के टाइम में जब आप इनको उठाओगे, जैसे कि ये हमारे पास कांदियों की जुट्टी है, इसको अपन ऊपर से उठा रहे हैं तो इनकी जो पत्तियां हैं ना ये टूट नहीं रही इस टाइम पर। मतलब रात के टाइम में जब ओस आती है हल्की फुल्की, चाहे गर्मी के दिन हो, बरसात के हो या सर्दी के हो, लेकिन फिर भी नमी है ना, वो नमी तो आ ही जाती है। तो सुबह आप अगर अर्ली मॉर्निंग में ये काम करोगे, मतलब वक्त, अभी हम सुबह आप लोगों को बताएं तो साढ़े चार बजे से लगे हुए हैं, साढ़े चार बजे से लगे हुए हैं और आठ बजे के बाद इस काम को हम बंद कर देंगे। अगर हमारा काम बच भी गया तो उसको उसी टाइम पर होल्ड कर देंगे, क्योंकि उसके बाद जो इनकी ये पत्तियां वो टूटने लग जाएगी। अगर ये पत्तियां ही टूट गई तो फिर समझ लीजिए इसके ऊपर से हमने जो प्रोटेक्शन है इन कांदियों का वो ख़त्म कर लिया। कांदियों के लिए जो हमने स्ट्रक्चर बनाया वो इनकी जो लंबाई मैं आप लोगों को बताऊं तो साठ फीट लंबाई है। जो हमने चालियां खरीदी है बाजार से, जो हमारे पास पहले से ही है, कुछ अब की बार नई लेके आए हैं। और ये चालियां हैं टोटल जो हमने आपस में सटा के लगा रखी, ये साठ फीट लंबी है। और चौड़ाई की बात करूं मैं तो चौड़ाई है लगभग आठ फीट। फिर हमने क्या किया, इसके ऊपर हमने ये कांदियाँ वो रखनी स्टार्ट करी। हमने नीचे से इसके ऊपर इस तरह से रखनी स्टार्ट कर दी। ये दस इंच जब ज़मीन से उठी हुई तो नीचे से आराम से इसके अंदर हवाएं भी आती रहेंगी और तिरपाल ढकने के बावजूद भी इसके अंदर हवाएं वो लगातार चलती रहेगी। हमें जो ये गंठियां हैं इन कांदियों को, इन छोटी छोटी गोल्टियों को, या फिर आप प्याज इस तरह से स्टोर करने जा रहे हो तो आपको अपनी प्याज को, इन कांदियों को, इन गंठियों को दिखने नहीं देना है, मतलब धूप के अंदर दिखने नहीं देना। अगर ये बाहर दिखाई देंगे तो निश्चित तौर पे खराब हो सकती है। साथ ही दोस्तों लगाते वक्त एक और सावधानी आप लोगों को रखनी है। देखिए अपन क्या करते हैं कि जब इन कांदियों को उखाड़ते हैं ना, उस टाइम पर ज़मीन है वो गिल्ली होती है और इनके अंदर मिट्टी लग के आती है। अगर आपके इन कांदियों के ऊपर मिट्टी लग कर जब आप इनको स्टोर करोगे और वो मिट्टी नहीं हटी तो उस मिट्टी की वजह से आपकी जो कांदियां हैं ना वो ख़राब हो सकती है। तो जब ये ज़मीन के अंदर सूखने के लिए रखी हुई होती है तो उनको जब आप उठाओ तो उठाते वक्त आप इनको एक बार झड़का लीजिए, इनको आप हिला लीजिए। इस तरह से आप अगर इनको हिलाओगे तो जो मिट्टी है ना वो हट जाएगी। आप विशेष रूप से ये सावधानी रखिए, आप अपनी इन कांदियों के अंदर मिट्टी तो बिल्कुल मत आने दीजिए। तो जिस तरह से हमारी ये कांदियाँ हैं देख सकते हो आप, बिल्कुल इसके अंदर मिट्टी नहीं है। चाहे आप इनको पाँच फीट चढ़ाओ, चार फीट चढ़ाओ या छः फीट चढ़ाओ, अगर मिट्टी नहीं होगी, कांदियाँ एकदम सूखी हुई जुट्टियाँ होंगी तो आपकी जो स्टोरेज है ये बहुत लंबे टाइम तक चलेगा, बिल्कुल इनके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, ना ये ख़राब हो। लगाते वक्त आप लोग किस तरह लगाओ, देखो शुरुआत जब आप करो तो इसको जो ये पत्तियाँ हैं, इन पत्तियों को आप बाहर की तरफ निकाल दीजिए।
ये जो पत्तियां हैं अगर ये बाहर की तरफ निकल जाएंगी और उसी के ऊपर फिर लगातार जो लेयर चलती रहेगी तो बाहर की तरफ से जो भी आपकी कांदियां हैं, जो भी गंठियां वो दिखाई नहीं देगी और बहुत अच्छे से ये एक तरह से मतलब जो है स्ट्रक्चर वो बहुत बढ़िया बन जाएगा। जिस तरह देखिए एक लेयर, दूसरी, ये तीसरी है, चौथी है, ये पांचवी है, छठी है, सातवीं है और ऊपर आठवीं, मतलब हम टोटल आठ लेयर जो कांदियों की जुट्टियां हैं इनकी आठ लेयर हम ऊपर तक चढ़ा चुके हैं। दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे कि जितनी भी हमने गंठियां लगा रखी है, जितनी भी हमने ये जुट्टियां लगा रखी है, उनको इस तरह से लगाया है कि इनके अंदर से जो ये गंठियां हैं वो दिखाई ही ना दे, बिल्कुल अंदर की तरफ कर रखी। अगर कोई दिखाई दे भी रही है, कोई भी घास है जैसे कि दूब घास होती है, उनको काट कर इनके ऊपर अच्छे से दोबारा लगा देंगे। अगर दिन के अंदर हमने ये छोड़ दिया आज, तो आज दिन में ही ये गंठियाँ है ना ये ख़राब हो जाएगी निश्चित तौर पर धूप से। तो अभी इसको लगाने के बाद हम दोबारा से कवर करेंगे। देखिए आप देख पा रहे होंगे बहुत ही शानदार तरीके से ये जो स्ट्रक्चर है हमने कंप्लीट कर लिया है। इसे आगे वाला जो स्ट्रक्चर है जो हमने दोबारा से लगाया उसके ऊपर अब काम चल रहा है। और ये स्ट्रक्चर लगाने के बाद ये कंप्लीट जब हो जाएगा हमारा पूरा, उसके बाद दोस्तों अपन एक तिरपाल लेंगे। जितनी हमारी लंबाई है उसी के हिसाब से, लंबाई और चौड़ाई के हिसाब से हम तिरपाल नया हर वर्ष लेके आते हैं, क्योंकि अगर आपके तिरपाल में अगर एक भी छेद होगा और बारिश के अंदर अगर उस छेद में से बारिश का पानी अगर इस स्ट्रक्चर के ऊपर चला जाएगा, इन कांदियों के अंदर अगर पानी बैठ जाएगा, तो निश्चित तौर पर आपकी जो कांदियाँ हैं उस जगह पर ख़राब हो जाएगी। एक कांदी ख़राब होने के बाद दूसरे को ख़राब करेगी, दूसरे तीसरे को, वो पूरी आपकी पहले जुट्टी ख़राब होगी। ये एक जुट्टी ख़राब होने के बाद वो दूसरी करेगी। इस तरह से वो पूरी मतलब आपका जो स्ट्रक्चर है ख़राब हो जाएगा, बैठ जाएगा। तो उसके लिए अपन को सबसे पहले ये जो तिरपाल है उसको आप लगाने के बाद अच्छे से ऊपर एक बार इस पर ढक के देख लीजिए कि कहाँ क्या सेट होता है। सेट करने के बाद आप एक साइड आप एक साइड को दबा दीजिए। एक साइड दबाने के बाद फिर आप जैसे मौसम ख़राब हो तो आपको खाली एक ही साइड उठा के इसको और यूं डालना पड़ेगा। बाकी जब मौसम ख़राब हो तभी इसको ढकना है, ये नहीं कि आप कंटिन्यू इसको ढक के छोड़ दो। बहुत सी जगह अपन देख रहे होते हैं कि किसान है वो एक बार ढकने के बाद दो दो तीन तीन दिन तक वो देखता ही नहीं, जो कवर है उसको हटाना भी है कि नहीं। आप लोग ये गलती मत कीजिए। आप जैसे मौसम आपका ख़राब हो उसको ढक दीजिए, मौसम देख लीजिए कि हाँ यार खुल गया है, अब ऐसा कुछ मेरे को लगता नहीं कि पूरा दिन बरसात आएगी या ऐसा मौसम ख़राब होगा, तो आप निश्चित तौर पर इसको हटा दीजिए। अगर आपके पास इनको रखने के लिए कोई गोदाम ना हो या कोई ऐसा स्ट्रक्चर ना हो, टीन शेड ना हो, तो भी आप टेंशन मत लीजिए। इस तरह से आप इन कांदियों को अच्छे से स्टोर कर सकते हो।